से श्रीकाल जी मैं कुल जीतकौर लेक्चार बायलोजी फ्रम गॉब्मेंट गर्ल्स सीनियर स्केंडरी स्मार्ट स्कूल फिरोस्पूर बच्चे आजा पाँ डेली डोस असाइनमेंट नमबर 20 क्लास 12 सब्जेक्ट बायलोजी दे रिलेटेड यूनिट नमबर 1 रिप्रोड़क्शन इस यूनिट दा लेसन है जी नमबर थ्री, human reproduction, ते topic आज दा रहेगा, female reproductive system, बच यो female reproductive system किस नो कहन देने, ता एह हुं देगा, internal ते external sex organs, जड़े के reproduction of new, of supreme दा, विच हेल्प कार देने, in case of female, ता एक overview पहला, बेटा आपा देख दे आंगे, इस था, कि जड़ा female reproductive system है, एस दे विच, a pair of ovaries on both the sides, pelvic cavity दे विच हुं दियाने, एथोद आपा देख रहे हैं कि जिथे ovary है, एदे नाल या finger-like projections ने, अगे, आप complete जड़ी आहा है, ट्यूब, एस नू बोल दे है, this is known as fallopian tube, fallopian tube, और ए फिलोपियन ट्यूब, दे वखरे वखरे पार्ट्स ने बेटा, पहला आगया, फिंबरी जड़े finger-like projection ने, ओवरी तो ovulation वे ले जड़ा over-produce होईगा, एग, उस नू एथे जड़ा receive कर दे है, फिंबरी, और ब्रॉड पार्ट बिगनिंग, वेरी नेर टू दा ओवरी जड़ा पार्ट है, फिलोपियन ट्यूब दा, उस नो ऐसी infundibulum कहने है, फिर आ जानदा है, एमपूला पार्ट फिलोपियन ट्यूब दा, एमपूला ब्रॉड और लॉंग पार्ट हुंदा है का फिलोपियन ट्यूब दा, एथे ही बेटा जड़ा है, फर्टिलाइजेशन अफ गैमीट्स टेक एंट्यूब द्यूब देख्रेयां परिफरी ते जड़ी है, परिफरी ते है, परिमीट्रियम एस तो अंदर मिडल चाह है, मायो मीट्रियम और बिलकुल अंदर हुंदा है, एंडो मीट्रियम here this area this is known as cervical canal और इस ते it communicates with the this part this is known as vagina और एग वेजाइना दी आ ओपनिंग हुं दी या बच्चे दिस नोओ अज वेजाइनल ओपनिंग या कई वार एथे लिख्या हुएगा वेजाइनल पोर या एदलीक होर वर्ड औरिफिस ये वी टर्म यूज किता हुं दै वेजाइनल औरिफिस वेजाइनल ओपनिंग इस कवर्ड बाया मेंब्रेन नोन अस हाइमन नाओ लट उस गो थू थू दिफरेंट पार्ट्स अफ फीमेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम फिस्ट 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 आर ओवरीज ओवरीज बेटा एक पेर ओवरीज हुं दिया है ते पैल्विक फेलोपियन ट्यूब इस ते फेलोपियन ट्यूब दा दूसरा नाम ओवी डक्ट भी हुं देगा और इस ते डिफरेंट जड़े पार्ट्स ने इन फंडिबलं फिंब्री एंपुला इस्थमस एंड दैन इट लीट्स तो यूट्राइन पार्ट यूट्रस यूट्रस है ज and finally it leads to vagina when I do not have a function with in the Я बुद आटेर इस टो यूट्री वेजएन अय। प्राइमरी सेक्ष उर्गन्स इन फीमेल तक त्यान रखने प्राइमरी सेक्ष ऑ्रगन्स फीमेल देखेडिया री जोड़ें उव्यू रोचिक्ष प्राइज म कित्त्य प्रइन्स हम तो यूबिक कै अटेच हो या हुं दियाने with the help of ovarian ligaments ते जड़े ब्रॉड लिगामेंट है डबल पोल्ड पेरिटोनियम उन्हों क्या जानदा है मीजो वेरियम नेक्स्ट कम्स फिलोपियन ट्यूब जिसनों की ओवी डक्ट भी कहा जान देगा दस तो बारा सेंटीमीटर लंबाई हों दिया है ते इन दे फिलोपियन ट्यूब दे जड़े डिफरेंट पार्ट्स है पहला आ जान दे इन फंडी बुलम जो के ओवरी दे बिलकुल नजदीक हों देगा और ये पार्ट जड़े है फनल शेफ हों देगा इस तो अगे इस ते फ्रांट ते यानि के जिते ओवरी इस अटेश्ट ने यूटरस ते नाल इस ते फ्रांट ते ऐस तरह फिंगर लाइक प्रोजेक्शन हों दिया ने ता finger like projections जड़िया ने की काम कार दिया ने function है जी होना दा collect कार दिया ओवा इत्थों ओवरी तों finger like projections ने ओवम नो collect कार लिया and this part is that in fundibulum that is the part of the fallopian tube next part of fallopian tube is ampulla and next to it is isthmus सुनते आन रखना बच्चे ampulla जड़ा है ए वाइड है ते long part है fallopian tube ते जड़ा इस्तमस है ए उस्ते old यानि के narrow and short one type one mark जड़े questions है ओहो इस तरह पाँ ए देचों कई बारान दे है ता answer कर साथ है के ampulla widest and longest isthmus narrow and short next comes the uterine part जड़ा जीदी help देना ले है fallopian tube जड़ी है uterus देनाल connected है function की है fallopian tube नमबर एक ता एग जड़ा ओवरी तो लेके आंदी है second thing fertilization जड़िया है ओ एंपूला दे विच हुन दी है ते एंपूला is part of the fallopian tube next comes uterus जिसनों की माता दा गर्वी कहन देने inverted pear shape हुन देगा और इससे वक वक इससे जड़े हुन दे है सब तो पहला uterus दा है shape के में दी हूं uterus दा अपर पार्ट इस तरह जड़ा है dome type हुन देगा और जड़ा है नीचे इनवर्टेड पेर टाइप है और इदर आ जान दे जी दिस वाट यू कॉल फिलोपियन ट्यूब और फिम्परी लाइक स्ट्रक्चर ते एथों ओवरी अटेश्ट हुन दी हैगी ता बच्चे आ अपर कॉर्णर्स जड़े एथे हुन दे हैगे इन अनु बोल्या जान देगा कॉर्णुआ और दिस इस दाट बॉडी पार्ट सर्वाइक्स नीचे जड़ा कॉम्यूनिकेट कर देगा विद द वजाईना यूट्रस दे की फंक्शन है जड़ों ब्लास्टोसिस्ट स्टेज होगी सी एमपुला दे वेच जाईगोट तों अगे फिर जड़ा है बाकी दी डेवलपमेंट जड़ी है प्रून दी ओहों इनसाइड द यूट्रस हुन दी हैगे अल्टिमेटली जड़ा है वेचाईना दास सेंटीमेटर लंबी त्यूब हों दी हैगी और एस दी ओपनिग वेचाईना दी जड़ा होन होन वेचाईनल पोर भी केंदे और फिस भी केंदे हैगे यूट्पनिंटे मेंस्ट्रल दी हैगी वजाइनल वजाइना दे थ्रू वजाइनल पोर दे थ्रू जड़ा है बाहर निकलेगा and बेबी जड़ा डेलिवर हुंद है that also takes place through this वजाइना third thing is that male copulatory organ जड़ा है ओ भी सीमन एसे पोर दे थ्रू रिलीस करता है का ता वजाइनल पोर दे बाहर एक कब्रिंग हुं दिया membrane that is known as hymen let us know what we have learnt ता बच्छे पहला very short answer type questions ते वेच्छे पहला करांगे ऐसी multiple choice questions ता पहला question the primary sex organs of female reproductive system जड़े एक बनारे सी ova ओसी ovaries so ovaries is the correct answer which part of fallopian tube has finger like projections ता finger like projections जड़िया की ovary दे नस्दीक सी ओनन वसी कें दे सी fimbri progesterone is secreted by thymus, thyroid, testes, corpus luteum it is secreted by corpus luteum which of the following is largest and widest part आपके आसी याद रखने है largest ते widest हुं देगा ampulla ते जड़ा इस थमस है ओत हुं देगा जड़ा short this is long and wide और इस थमस शॉट हुं देगा नेरो हुं देगा ता यह दोना ज़ापा differences याद रखने हैं कि outer layer of uterus, outer मैंने जड़ा layer perifree दे उपर हुए बाहर borderline uterus दे बारला layer wall जड़ी है उसनो perifree ते जड़ी है, perimetrium केंदे ने true and false fertilizations occur in oviduct, yes ampulla जड़ा है ते हुं दिया fertilization of gametes ते ampulla जड़ा है that is a part of the oviduct, this is correct isthmus is narrow, short and thick walled, yes isthmus narrow and short हुं दे, ते ampulla जड़ा है, ओ long हुं देगा ते wide हुं देगा, so this is true fimbree, fimbree helps in collection of ova, exactly fimbree दा काम है, finger like projections ने, जड़ियां की ovarie तो ova नो collect कर दिया, fill in the blanks, the opening of vagina अपा हुं नहीं करके आया सी, that is known as vaginal pore और दूसरा नाम असी होदा देख्या सी, orifice भी बोल सक दिया हुसनू next question, the vaginal pore is covered by a membrane the membrane जड़ी है, vaginal pore नो cover कर दिया हुनू कहन दिया जी, hymen so these are the answers, what we have discussed, answer की दुबारा बच्चे एक बड़ी तुसी देख लेना same thing is written over here, and finally we come to the short answer type questions what is the function of fimbree, fimbree दा की काम है, collect करना ova, after ovulation function of endometrium, three walls आपा पडियां सी गिया, uterus दिया endometrium बिलकुल अंदर वाला, यानि के जित्थे आके implant हो जान दागा blastocyst, ते fetus दी जड़ी बकी दी सारी development है, ओहो कित्थे हुन दी है, endometrium दे हो थे लग के implant हो तो बाद, and what is the function of fallopian tube, fallopian tube एग जड़ा है, ओह फ्रम ओवरी ओनू लेके हुन दी, at worst uterus ते fertilization जड़ी है, ampula जड़ा part, fallopian tube, the ampulary region हो थे हों दी है, and then that is a long answer type question, explain female reproductive system with the help of a well-labeled diagram, ता बेटा diagram जड़ा है, बड़ा simple hand made diagram जड़ा है, pencil दे नाल हो आया हुए, ओह दे चाप जीनों डिसकास कीता है, you can take help from that diagram, और इस दे नाल ही, कुल जीत कौर नो देओ आगया, फिर मिलांगे, रब रखा, हुआ है, जीत कौर आगया हा हुआ है, ओदल капे जाल हो, जीत करना है,